नमस्कार दोस्तों, आज के सेशन के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। आज बात करेंगे कि क्या होता है Front, Frontogenesis, Frontolysis और फ्रंटल रेनफॉल। पर Front को समझने के पहले ना एक कॉन्सेप्ट जानना जरूरी है, दैट इज Air Mass. क्या होता है Air Mass? Air Mass को बहुत डिटेल में नहीं समझा रहा हूं, नहीं तो वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी। शॉर्ट में समझाने का प्रयास करता हूं। देखो, जैसी सरफेस होती है ना वैसी हवा होती है। मतलब अगर कहीं पे रेगिस्तान है सरफेस में, तो आपको क्या लगता है कि उसके ऊपर जो हवा चल रही है वो बहुत गीली ठंडी सी होगी क्या? आपको फील हो रहा है कि नहीं, रेगिस्तान के ऊपर की हवा जो है वो गर्म होगी, रेत होगी उसके अंदर ढेर सारी। अच्छा, समुद्र के ऊपर जो हवा है काफी समय से समुद्र पे ही ठहरी हुई है, ऐसी कंडीशन में जो हवा है उसके अंदर ह्यूमिडिटी ज्यादा होगी, थोड़ी ठंडी होगी, रात के समय थोड़ी सी गर्म हो जाएगी। समझ रहे हो? मतलब क्या, पोलर रीजन में अगर हवा है तो बहुत ठंडी होगी, इक्वेटर क्या है तो थोड़ी गर्म होगी। मतलब हवा का कैरेक्टर निर्धारित करता है कि सरफेस कैसा है। अलग अलग प्रकार की हवा हो सकती है। ऐसी कंडीशन में अगर हवा किसी सरफेस पे बहुत समय से रुकी हुई है तो वो सरफेस के कैरेक्टर को अपना लेती है। वो पूरी बड़ी सरफेस है, जैसे यहां पर पूरा एक सहारा डेजर्ट है, यह हवा सहारा डेजर्ट पे बहुत समय से होगी। ऐसी कंडीशन में सहारा डेजर्ट के यहां पर जो हवा है वो एक जैसा कैरेक्टर शो कर रही होगी, बहुत गर्म होगी। ऐसी कंडीशन में ये क्या हो गया, एक Air Mass. एक Air Mass एक ऐसी बॉडी होती है जहां पर आप चलो तो हवा का ना तापमान बदले ना उसका कैरेक्टर बदले, पूरा सेम कैरेक्टर हो, तो ये एक Air Mass है। अब क्या सारे Air Mass एक जैसे होते हैं? अलग अलग होते हैं। वैसे tropical air mass, polar air mass, Arctic air mass, maritime air mass, continental air mass, ऐसे अलग अलग Air Mass एनसीईआरटी में दिए हैं। हमको यहां पर जानना है कि दो प्रकार के खास Air Mass होते हैं, एक होता है कोल्ड Air Mass ठंडा, और एक होता है गर्म वार्म Air Mass. अब यहां देखना कि पोलर रीजन में जो Air Mass है वो ऑब्वियसली गर्म होगा, ये जो इक्वेटर के आसपास है वो क्या होगा, ठंडा। पकड़ा गया ना, गलत सुन रहे हो ना, ध्यान नहीं दे रहे हो, इधर ध्यान दो। मैं क्या कह रहा हूं कि यहां वाला कोल्ड होगा, यहां वाला वार्म, समझे? तो ध्यान देके सुना करो, हो सकता है मैं कुछ गलत बता रहा हूं, फिर भी तुम हाँ कर दोगे ऐसे तो, ठीक है। तो समझ लो बात को, कोल्ड और वार्म। अब क्या हुआ कि कभी भी दो अलग कैरेक्टर की चीजें होती है ना, और वो आपस में टकराती तो वो आपस में मिश्रित नहीं हो पाती है, बहुत मुश्किल लगती है मिश्रण होने में, अगर दोनों के कैरेक्टर बहुत ज्यादा डिफरेंट है। या आप रिलीजन के अंदर देख सकते हो, या आप दोस्तों के अंदर देख सकते हो, या आप नदी और समुद्र के अंदर देख सकते हो। नदी एक फ्रेश वाटर होती है, समुद्र जो है वो खारा पानी होता है। जब ये दोनों मिलते हैं तो फ्रिक्शन क्रिएट होता है, जिसकी वजह से डेल्टा का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो वैसी ही चीज यहां पर भी होगी, जब ये वार्म Front और कोल्ड Front आपस में टकराएंगे। अब ये टकराएंगे क्यों? क्योंकि ये जो Front, सॉरी, ये जो वार्म Air Mass है और कोल्ड Air Mass है, जब आपस में टकराएंगे तो उससे Front का फॉर्मेशन होगा। पर ये Air Mass टकराएंगे क्यों? क्योंकि ये Air Mass मूव करेंगे। अरे क्या बात कर रहे हो, कैसे मूव कर जाएंगे? हवा की वजह से। जैसे यहां पर समझना आप कि अब ये Front किस जगह बनेंगे, उससे भी आपको ये चीज समझ में आ जाएगी। ये 60 डिग्री लेटीट्यूड है, 60 डिग्री लेटीट्यूड के ऊपर यहाँ पर ईस्टर्ली विंड चलती है और यहाँ पर क्या चलती है, वेस्टर्ली। अब आप समझना कि यहाँ पर टेम्परेट रीजन है, ऊपर क्या है, आर्कटिक पोलर। कंपेरेटिवली ये वार्म Air Mass हो गया, ये कोल्ड Air Mass, और हवा दोनों अपोजिट डायरेक्शन में चल रही है। ऐसी कंडीशन में दोनों Air Mass आपस में टकराएंगे कि नहीं टकराएंगे? बिल्कुल टकराएंगे। दूसरी जगह ऐसी कंडीशन नहीं बनती है, ठीक है, 30 डिग्री वगैरह क्या नहीं बनती है, क्योंकि वहां पर हवा आपस में या तो टकराती नहीं है या फिर दोनों Air Mass अपोजिट कैरेक्टर के नहीं होते। जैसे convergence zone, intertropical convergence zone भी देखने को मिलता है, जहां पर दोनों तरफ की हवाएं टकराती हैं, पर यहां पर दोनों ही प्रकार के जो Air Mass है वो वार्म है, यहां पर एक वार्म है एक कोल्ड है। मतलब अगर मेरे को Front बनाना है तो एक बेसिक कंडीशन क्या चाहिए दोस्तों, कि दोनों Air Mass का कैरेक्टर अलग होना चाहिए और उनको चलाने वाली विंड अपोजिट डायरेक्शन में होना चाहिए, तभी Front का फॉर्मेशन होता है। एक तरफ वार्म है, एक तरफ कोल्ड है, समझ पा रहे हो? क्लियर है? बोलो, इतनी बात आगे बढ़ूं? माइक वाइक सही है ना? हाँ। अब इसी आधार पे ये बात समझ में आ गई। अब आप ये समझो कि अच्छा ये दो Air Mass हैं जो अपोजिट कैरेक्टर के, जिनको विंड चला रही है, और विंड अगर एक दूसरे को पास में लेके आएगी तो ये Front बनाएंगे। अच्छा, तो क्या दोनों विंड बराबर स्पीड से चलेगी? नहीं, कोई तेज स्पीड से चल सकती है, कोई स्लो चल सकती है। ऐसी कंडीशन में अगर वार्म Air Mass तेज चल रहा है तो एक अलग Front बनेगा, कोल्ड Air Mass अगर तेज चल रहा है तो कोल्ड Front बनेगा। ऐसी कंडीशन में अलग अलग प्रकार के Front हो सकते हैं, डिपेंड करता है कि कौन तेज चल रहा है, है ना। अगर वार्म चल चल रहा है तो वार्म Front है, और कोल्ड Air Mass तेज चल रहा है तो कोल्ड Front. मतलब कैसे, इसको इसी क्रोनोलॉजी समझो। साधारण जीवन में आपने कभी गली में लोगों को लड़ते देखा है? एक आदमी शांत खड़ा है, बोल ले क्या बोलना है, दूसरा आदमी तेरे तो ऐसा कर दूंगा, तू जानता नहीं मेरे को, मैं हूँ वो हूँ, मेरे को वो जानता है, ऐसा कर, गाली पे गाली दिए जा रहा, लड़े जा रहा बिल्कुल। आप ऊपर खड़े होके क्या कहोगे कि ये आदमी है, ये लड़ाकू है, ये लड़ रहा है। तो दूसरा वाला जो शांत खड़ा उसको कहोगे क्या? तो ऐसी कंडीशन में लड़ाई किसकी हुई? ये लड़ाई उसकी हुई जो ज्यादा चिल्ला रहा है, जो तेज चल रहा है कि मैं तो मार दूंगा, भाग जाऊंगा, ये कर दूंगा, समझ गए आप? ठीक है। ऐसी कंडीशन में यहाँ पर भी आपको सेम क्रोनोलॉजी लगानी है। यहाँ पर वार्म Air Mass है, यहाँ पे कोल्ड Air Mass है। अगर वार्म Air Mass तेज चले तो warm front, cold air mass तेज चले तो कोल्ड Front. ये वार्म Air Mass तेज चल रहा है, ये कोल्ड Air Mass तेज चल रहा है यहाँ, ठीक है। तो यहाँ पर कोल्ड Front, समझ में आ गया। अब एक बात समझना, बचपन में डोरेमोन देखा है, एक तरफ नोबिता है, दूसरी तरफ जियान है। नोबिता बहुत तेजी से जियान की तरफ जाए तो जियान उसको मारेगा, वो फेंका जाएगा। अगर जियान नोबिता की तरफ तेजी से आए और उसको मारे तो नोबिता ऊपर उड़ेगा। दोनों ही केस में तो नोबिता उड़ रहा है, दोनों ही केस में वही मार खा रहा है। अब आप यहां देखो कि वार्म Front यानी हल्की हवा यानी नोबिता, कोल्ड Front क्या, ठंडी हवा मतलब भारी हवा मतलब जियान। तो ऐसी कंडीशन में नोबिता यानी कि वार्म Front, वार्म हवाएं, गर्म हवाएं हमेशा ऊपर उठेंगी और क्या, भले कोई भी इंटरेक्शन हो। तो फिर तो वार्म Front और कोल्ड Front में कोई अंतर ही नहीं हुआ ना सर। अंतर है, अंतर कहाँ है समझाता हूं, यहां देखना। देखो इधर है वार्म Air Mass, इधर है कोल्ड Air Mass. अगर वार्म Air Mass तेजी से चलेगा तो वो वार्म Front कहलाएगा, पर यहां पर warm air mass cold air mass के धीरे धीरे करके ऊपर चढ़ने लगेगा। ये जो हवा है जब ऊपर चढ़ने लगेगी तो यहां पर सेचुरेशन होगा, और जब सेचुरेशन होगा तो धीरे धीरे करके क्या होगा, बोलो, क्लाउड का फॉर्मेशन। क्लाउड का फॉर्मेशन हुआ तो रेनफॉल होगी। पर यहां पर जो क्लाउड बनेंगे, क्योंकि यहां पर कैसा है, ग्रेजुअल स्लोप है, ऐसी कंडीशन में ऐसे ऐसे करके सेचुरेशन होगा तो ऐसे लंबे क्लाउड बनेंगे, लंबे एरिया के अंदर रेनफॉल होगी। मतलब nimbo stratus, alto stratus, cirro stratus बनेंगे और बड़े एरिया के अंदर रेनफॉल। तो पहला वार्म Front के अंदर क्या लिखना है, ज्यादा एरिया में रेनफॉल होगी। दूसरा स्ट्रेटस क्लाउड बनेंगे। तीसरा कि यहाँ पर टेम्परेचर इन्वर्जन होगा। क्यों, नीचे कोल्ड एयर है, ऊपर वार्म एयर है, इसी को क्या कहते हैं, टेम्परेचर इन्वर्जन। तो वो टेम्परेचर इन्वर्जन यहाँ होता हुआ दिखाई देगा। अब बात करते हैं कोल्ड Front की। कोल्ड Air Mass तेज चलेगा, इसका मतलब कोल्ड Air Mass तेज चलेगा तो जियान उठा के मार देगा, मतलब वार्म Air Mass सीधे ऊपर उठेगा, ऐसे धीरे धीरे करके ऊपर नहीं जाएगा, सीधे। स्टीप स्लोप होने की वजह से यहाँ पर क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड बनेंगे, और क्योंकि यहाँ पर क्यूमुलोनिम्बस क्लाउड बन रहे हैं तो छोटे एरिया के अंदर बहुत ज्यादा बारिश होगी। ये थे कोल्ड Front. अब ऐसा हो सकता है ना, समझना कि मान लो ये हमारा वार्म Front है, वार्म Air Mass है, ये हमारा कोल्ड Air Mass है, ये हमारा कोल्ड Air Mass है। हवा ऐसी चल रही है, यहां पर हवा ऐसी चल रही है, तो ये वार्म Air Mass जो है वो कोल्ड Air Mass से टकरा रहा है। ऐसी कंडीशन में ये ऊपर जा रहा है, पीछे से ये कोल्ड Air Mass टकरा रहा है, तब भी वार्म Air Mass ही ऊपर जा रहा है, मतलब दोनों तरफ से वार्म Air Mass ऊपर जा रहा है। धीरे धीरे करके ऐसा होगा ना कि दोनों कोल्ड Air Mass आपस में मिल जाएंगे और वार्म Air Mass ऊपर हो जाएगा, ऐसा कुछ। इसी को हम क्या कहेंगे, ओक्लूडेड Front. तीसरा होता है, चौथा होता है स्टेशनरी Front, जहां पर दोनों किसी से नहीं टकराते, दोनों खड़े होंगे।
बस हल्का हल्का ऐसे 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 एक दूसरे को टुइंग टुइंग ऐसे लात मार, टुइंग टुइंग ऐसे करते रहते हैं। तो ये स्टेशनरी Front होता है। ये चारों ही Front मिलके क्या बनाते हैं फिर धीरे धीरे करके साइक्लोन। आई होप इतनी बातें आपको समझ में आई होंगी। अब यहाँ पर ये चीज भी देखो आप कि जब ऑक्लूडेड Front हो रहा है ना, तो उस समय पर यहाँ पर एक तरफ क्या है वार्म Front और दूसरी तरफ कोल्ड Front, जिसके कारण से एक रीजन में आप देखो ज्यादा बारिश दिखा रहा है, इसमें इतने से रीजन में बारिश दिखा रहा है। बहुत स्ट्रेटेजिकली बनाया हुआ है इन्होंने, समझ में आ गया? ठीक है, आई होप इतनी बातें समझ में आई होंगी। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करना, लेक्चर बहुत अच्छा लगा हो तो नीचे साथ रिटर्न कमेंट करना। यूपीएससी सीसी की तैयारी करना, इंडिया के टॉप एजुकेटर से ऑफलाइन क्लासेस के अंदर पढ़ना है, दिल्ली के करोलबाग, मुखर्जी नगर के अंदर, प्रयागराज के सिविल लाइन के अंदर unacademy के ऑफलाइन सेंटर जो है वो खोले जा चुके हैं। आपको चाहिए तो आप विजिट कर सकते हो। इन सेंटर के अंदर प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू तीनों की तैयारी कराई जाएगी। कंप्रहेंसिव प्रिपरेशन आप लोगों की होने वाली है, बिल्कुल से आप जुड़ सकते हो। यहाँ पर आपको क्या-क्या कोर्सेज दिए जाएंगे, मेंस के लिए तैयारी करना है तो आपके लिए मेंस गाइडेंस प्रोग्राम है एक्सक्लूसिव मेंस के लिए, ऑप्शनल का कोर्स है। अगर आपको 2024 की प्रीलिम्स के लिए केवल तैयारी करना है तो प्रीलिम्स का क्रैश कोर्स और सीसेट का क्रैश कोर्स है। अगर आपको प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू तीनों की तैयारी करना है 2025 के लिए तो आपके लिए फाउंडेशन कोर्स अवेलेबल है। ये सब कुछ अगर आपको अपने लिए लेना है तो नीचे ना मैंने एक लिंक दिया है कमेंट में, कमेंट में सबसे पहली कमेंट ना pathfinder नाम की होगी, उसको खोलना, उसको फिल कर देना, वहां पर नाम में शुभेंद्र सर डाल देना, मतलब आपका नाम तो आपका ही डालना है, नीचे एक ऑप्शन आता है एजुकेटर करके, वहां पर शुभेंद्र चूज करना ऑप्शन में। फिर क्या होगा कि जैसे ही आप उसको खोलोगे, मतलब ओके करोगे, उसके बाद में आपके पास में एक दो लिंक आ जाएगी। उन लिंक में एक तो मेरे लेक्चर की पीडीएफ होगी और दूसरा करंट अफेयर की पीडीएफ होगी, जिसमें मंथली जितने भी करंट अफेयर में घटनाएं घटी हैं वो सब इंपॉर्टेंट करंट अफेयर उस मैगजीन में मिल जाएंगे आपको। वो unacademy के द्वारा ही हम लोगों ने प्रिंट कराई है एक्सक्लूसिवली आपके लिए। तीसरा, आपको ना हमारी टीम गाइड करेगी आपकी प्रिपरेशन में, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। चौथा, ये कोर्सेज से रिलेटेड सारी डिटेल जो है वो आपको दे दी जाएगी। पांचवा, जब भी आप unacademy का कोई भी सब्सक्रिप्शन लो तो आपको 40% तक का डिस्काउंट मिलेगा। छठा, जब भी आप ऑफलाइन में जाओ तो आपको डेमो क्लासेस मिलेंगी। ये सब कुछ होगा अगर आप वो जो नीचे फॉर्म है वो फिल आउट कर दो, तो उस फॉर्म को जरूर फिल करना बहुत बेनिफिशियल है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखना अगर आपको हमारा सेंटर देखना है तो।